Hello friends, welcome to our YouTube channel mom's baby. आज हम बात करने जा रहे हैं FIRST TRIMESTER OF PREGNANCY, जो कि बहुत ज़्यादा मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक माना जाता है प्रेगनेंसी का। इससे प्रेगनेंसी की गर्भावस्था की पहली तिमाही भी कहा जाता है। तो आज हम इसके बारे में डिटेल में बात करेंगे। पहली तिमाही के अंदर हमारे प्रेगनेंसी यानी कि गर्भावस्था के फर्स्ट जो थ्री मंथ हैं वो आ जाते हैं। गर्भावस्था को तीन तिमाही में बांटा जाता है, पहली, दूसरी और तीसरी। गर्भधारण के बाद से लेकर पहले तीन महीने बच्चे के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं, क्योंकि इन बारह सप्ताह में शिशु पूर्ण रूप से जो है वो बन जाता है। तो भ्रूण के हाथ, पैर, शरीर के अंगों को देखा जा सकता है। कहा जाता है कि FIRST TRIMESTER मीन्स पहली तिमाही के बाद हम पता कर सकते हैं कि हमारे पेट में पल रहा बच्चा बेटा है या बेटी। तो आज हम इसी तिमाही के बारे में जो है बात करेंगे। आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो Please like, कमेंट एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। पहली तिमाही में गर्भ अत्यंत संवेदनशील रहता है और उसको दवाइयों, रासायनिक एवं जहरीले पदार्थों के संपर्क में आने से नुकसान हो सकता है। पहली तिमाही महिला में कुछ परिवर्तन भी होते हैं। महिला के स्तन जो है वो विकसित होते हैं। गर्भाशय का भार मूत्राशय पर आने से बार-बार पेशाब लगता है। हार्मोन्स में चेंजेस होते हैं, जिसके कारण महिला का मूड भी चेंज होता रहता है। सुबह-सुबह आलस, सुस्ती दौरान कब्जी भी हो सकती है। कई बार वॉमिट भी हो सकती है, क्योंकि बढ़ता हुआ गर्भाशय आंतड़ियों पर दबाव डालता है। तो आइए हम डिटेल में बात करते हैं कि ऐसी कौन सी बातें हैं जिनका एक महिला को FIRST TRIMESTER में ध्यान रखना चाहिए। तो सबसे पहले है कि उसका जो आहार है, उसका जो खान पान है, FIRST TRIMESTER में ही चेंज हो जाना चाहिए। तो वो कैसा होना चाहिए? गर्भधारण के बाद सबसे ज़रूरी खान पान पर ध्यान देना होता है। माँ और होने वाले बच्चे के बेहतर स्वास्थ्य के लिए ज़रूरी है माँ का पौष्टिक आहार, क्योंकि इस दौरान भ्रूण का विकास तीव्र गति से होता है। महिला के शरीर का आकार और भार बढ़ जाने के कारण बीएमआर यानी बॉडी मेटाबॉलिक रेट बढ़ जाता है और पाचन क्रिया पर इसका असर पड़ता है। गर्भवती महिला के शरीर के विषाक्त पदार्थों को निकालने के कारण गुर्दे का कार्यभार भी बढ़ जाता है। आईसीएमआर के पोषण दल के अनुसार गर्भावस्था में स्त्री को सामान्य से अधिक मात्रा में पौष्टिक तत्व लेना चाहिए। भ्रूण के विकास के लिए प्रोटीन की महत्वपूर्ण भूमिका होती है, इसलिए गर्भावस्था में प्रतिदिन यानी कि डेली 15 ग्राम अतिरिक्त मात्रा में प्रोटीन लेना चाहिए। खाने में ताज़े फल, बीन्स, भिंडी, दलिया, अंडा, साबुत अनाज आदि अवश्य लेने चाहिए। व्यायाम करना चाहिए। गर्भ धारण करने के बाद अपनी दिनचर्या में व्यायाम को शामिल कीजिए। पहली तिमाही में महिला का वजन ज़्यादा नहीं बढ़ता है, इसलिए आप इस दौरान सामान्य दिनों की तरह व्यायाम कर सकती हैं। नियमित व्यायाम करने से महिला को अनिद्रा के साथ तनाव से भी राहत मिलती है, इसलिए सुबह सुबह कम से कम आधा घंटा व्यायाम कीजिए। तेज टहलना, स्विमिंग आदि भी कर सकती हैं, लेकिन व्यायाम के दौरान ब्लड शुगर और ब्लड प्रेशर में बदलाव के कारण चक्कर और थकान की समस्या हो सकती है। ऐसी समस्या होने पर व्यायाम बंद कर देना चाहिए। यदि थकान हो तो गर्भधारण के बाद आप जो भी आहार लेती हैं उससे आपके शिशु को पोषण मिलता है, जिसके कारण आप जल्दी थक जाती हैं। यह समस्या पहली तिमाही में सबसे ज़्यादा होती है। थकान महसूस होने के मतलब खून में कमी भी हो सकती है और हो सके तो ज़्यादा से ज़्यादा आराम भी करें। ऐसी समस्या होने पर अपने चिकित्सक यानी डॉक्टर से संपर्क करें। अन्य बातें जो कि आपको ध्यान में रखनी चाहिए, इस दौरान महिला को नशे से दूर रहना चाहिए, ज़्यादा कैफीन के सेवन से परहेज़ करें, बाहर का जूस खाना बिल्कुल ना खाएं, अनपाश्चराइज्ड दूध का भी सेवन ना करें, पनीर, कच्चा मांस, मछली, अंडा खाने से बचना चाहिए। इसमें मौजूद बैक्टीरिया आपको अस्वस्थ कर सकते हैं। अधिक मात्रा में पानी पिए, यानी कि कम से कम आठ से दस गिलास पानी का सेवन करना चाहिए। गर्भावस्था की पहली तिमाही में कई प्रकार की जटिलताएं आती हैं, जैसे कि मॉर्निंग सिकनेस, ब्लीडिंग, मतली मतलब उल्टी, थकान आदि इस ट्राइमेस्टर में होने वाली समस्या है। तो यदि यह समस्या कई दिनों तक बनी रहे तो आप अपने डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो Please like, comment and हमारा चैनल mom's baby को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स, दोस्तों, फैमिली में शेयर कीजिएगा ताकि जो न्यू मॉमीज बनने वाली हैं उनके लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। Okay, bye bye, take care, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।